चलिए रुख करेंगे कुछ और खबरों का। प्यार में सरहद पार करना आज तक हम फिल्मों में ही देखते थे, लेकिन अब ये हकीकत में होने लगा है। पहले सीमा हैदर प्यार के लिए पाकिस्तान से हिंदुस्तान आई, अब यूपी के छोरे के लिए ईरान से फैजा आई है। देखिए रिपोर्ट।
कहते हैं कि प्यार सरहद नहीं देखता, जब दिलों का मिलना होता है तो दिल मिल ही जाते हैं। सीमा हैदर और सचिन की कहानी तो आप जानते ही हैं। पाकिस्तानी सीमा अपने 3 बच्चों के साथ अवैध तरीके से भारत में आ गई थी, जिसकी खूब चर्चा हुई थी। अब ईरान की फैजा भी अपने प्रेमी से मिलने मुरादाबाद पहुंची। फर्क इतना है कि फैजा अपने पिता को लेकर भारत आई हैं और उसने सारी कानूनी प्रक्रिया का पालन भी किया है। दिवाकर और फैजा की दोस्ती सोशल मीडिया पर हुई और प्यार परवान चढ़ने लगा। दोनों शादी के लिए राजी हो गए और उसके बाद फैजा अपने प्रेमी से मिलने के लिए 2826 किलोमीटर सरहद पार करके भारत आई हैं।
ये इंस्टाग्राम से मुलाकात हुई थी। मैं उस टाइम ट्रैवल ब्लॉग्स करता था और मैं दरअसल दूसरे देशों के लोगों से बात करता ही रहता था, तो मैं जानने के इच्छुक था क्योंकि मैंने ईरान के बारे में बहुत सुना था कि हाँ वो एक ऐसी कंट्री है जिसके बारे में लोगों को कम पता है। तो मेरा मन था ईरान जाने का, तब मेरी उनसे बात हुई और वो बात होते होते फिर हम 3 साल का हमारा जो है रिलेशन रहा और अब आपके सामने है।
ईरान के हमदान शहर से आई फैजा भारत आते ही यहाँ के रंग बिरंग गईं। मुरादाबाद में उनका ग्रैंड welcome हुआ। सुर्ख लाल जोड़े में फैजा बेहद खूबसूरत लग रही हैं। दिवाकर के घर में पहुंचते ही उनकी आरती उतारी गई। पूरे घर को फूलों से सजाया गया। फैजा को लाल रंग की चुनरी उड़ाई गई और उसके बाद दोनों ने सगाई कर ली। दोनों पर फूलों की बारिश की गई। घर की महिलाओं ने फैजा की बलाइयां ली। दिवाकर का पूरा परिवार इस रिश्ते से बेहद खुश नजर आ रहा है।
मैं वहाँ गया था, फैमिली से मिला था। वहाँ पे जो उनके जो भी रीत रिवाज होते हैं, जो भी टर्म्स कंडीशन होते हैं, उसको सबको मैं एग्री करने के बाद फिर मैं वापस आया और फिर फाइजा इंडिया I Tehran से दिल्ली।
फिलहाल फैजा अभी 20 दिन के वीजा पर पिता मसूद के साथ भारत आई हैं। दोनों की सगाई हो चुकी है। कानूनी प्रक्रिया पूरी होने के बाद दोनों शादी करेंगे। आपको बता दें कि इससे पहले दिवाकर जुलाई 2023 में फैजा के प्यार में टूरिस्ट वीजा पर उससे मिलने ईरान गए थे। आपको बता दें कि फैजा यूनिवर्सिटी की छात्रा हैं, जबकि पिता मसूद अखरोट की खेती करते हैं।
मैं टूरिस्ट वीज़ा पे था और फाइजा भी टूरिस्ट वीज़ा पे है और वो सब हम जो है गवर्नमेंट को सबमिट भी कर चुके हैं।
कितने दिन का टूरिस्ट वीज़ा है?
इनका है सर अप्रोक्सीमेटली 20 डेज का है इनका।
तो कौन कौन इस बार आया है?
फादर है साथ में उनके और वो है।
सगाई के बाद दोनों के ही दिल की खुशी सामने आ रही है और फैजा ने भी अपनी प्रेम कहानी और शादी के प्रति अपनी खुशी जाहिर की है। कहते हैं ना, जब किसी को शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसे मिलाने में जुट जाती है। कुछ ऐसी ही प्रेम कहानी ईरान की फैजा और भारत के दिवाकर की है। Bureau report, Zee Media.